Hello Everyone, कैसे हैं आप लोग मेरे नाम इस जकी और मेरे पास है Iku Z5 यहां पर देख सकते हैं Iku Z5 में आपको एक new F40 update release किया गया है इंड्या के अंदर मैं आप लोग यहां पर update check करा ता हूं चलते हैं यहां पर setting में setting में आने के सेम मत का security patch level दिया गया है IQZ5 में तो यह काफी चीज़ है इसमें बताए गया है कुछ major issue को यहाँ पर fix करा गया है इस वाले अपडेट में वो क्या है यहाँ पर मैं आप लोग को एक ही करके बता देता हूं से पहले मैं आप लोग को बता दूँ अगर आप लोग अपडेट न गया है कि इसमें जो bugs fix करा गया है वो है touch screen के अंदर fix the issue where the touch screen occasionally does not respond until you restart the phone तो यहाँ पर बताए गया है कि touch screen के अंदर जो है issue आ रही थी वो यहाँ पर fix करा गया है इस वाले अपडेट में उसके बाद यहाँ पर एक और major issue को fix करा गया है वो यहाँ पर बताए गया है easy share के अंदर तो अगर आप लोग easy share use करते हैं तो यहाँ पर कुछ दिक्ते आ रही थी जैसे कि यहाँ पर बताए गया है fix the issue where transmission occasionally fails when using easy share तो अगर आप लोग easy share से कुछ चीज़ भेज रहे होंगे तो वहाँ पर क्या होता था कि कभी कभी fail हो जा रहा था साही से जानी रहा था तो वह यहाँ पर fix करा गया है इस वाले update में अगर आप लोग ने अभी तक अपडेट नहीं करा है आइकोजी 5 में इस वाले update को तो जाकर यहाँ पर update कर लीजिए काफी measure issue issue में fix करें गये हैं और मुझे लगता है कि इसमें जो battery drain के शुआ रही थी जब यहाँ पर आप लो को यह समझ में आ गया होगा कि आइकोजी 5 में आपको नीव f40 अपडेट रिलीस कर दिया गया इंडिया के अंदर तो वीडियो बस इतना ही फिर्म वीडियो चलिए तो लाइक जूसे कर दिएगा चैनल पर आप लोग नहीं तो चैनल को जो सब्सक्राइब कर दिएगा बिल कर दो सकते हैं कि बादेघ दिया आप भीडियो ये शता है वीडियो चैनल है थर चैका में स ale यहीं तो, चैनल हो जो प्कल में एको फाल प हम झाचत्र वाल है पम स्क्राप रिलीस नहीं गडियो दो बसिका जूसमार दो सकते हैं, हमीब भीड़ीश